और लास्ट में अगला रखा हुआ है इस साफ से आपका जो है यह चौथा कोंस्टेंट मैंने यूज करके रहता है प्राइमरी की यूनीक नॉटनल और आपका डिफॉल्ट अब हम यूज करते हैं लास्ट जो हमारा कॉंस्टेंट है चेक तो चेक कॉंस्टेंट मैंने जीले में रखा हुआ है क्योंकि वो कभी-कभी वक करता है कभी-कभी वक नहीं करता है और ज्यादा इसका यूज भी नहीं रहता बट फिर भी हम उसको यूज करते हैं तो चेक से क्या है यह हमारा जो है सारी कॉलम वाला ऑप्शन लेते हैं जिसमें सारे कोलम का पहले हम यूज कर चुक है यह सारे कोलम हमने यूज कि यहाँ पर आगर वेलू जो है 3000 यह 4000 लेते हैं क्योंकि हमने लिखा ता 5000 आट ऑना होनी चहिए चाहिए ठार हम वैली तो यहाँ पर मैं एक्ड्रस में भी चेंज कर देता हूँ यह circular हो गया और यहां पर आपका तीसरा मित फर्स्ट के नाम से भी हो गया यह रॉल लंबर टू हो गया अब यह देखते हैं वैल्यू ले लेता है तो वैल्यू लेने ने में आपे उसने उसको अफेक्ट नहीं किया जो आपका चेक वाला ऑप्शन था वह इसने इसको नहीं माना एक तरीके से और इसको हम यूज कर लेते हैं हो सकता है यह वैल्यू के साथ ना ले रहा हूँ अगर हम इसको कॉलम के साथ दें तो यह एक बार समझ लें कि यहां पर वो कॉन्सकॉन से कॉलम में एरर है तो रॉल नंबर दिया था हमने से नीम दिया है नीम के बाद आपका एड्रेस है एड्रेस के बाद दियो भी है और दियो भी के बाद आपका एड़्ीशन और उसके बाद है आपका City अ देखें अब यह बोल रहा है डुब्लिके एंटी प्राइमरियी के लिए चलो उसको भी ठीक करे लेते हैं आउसे ले लिया और यहाँ पर हम इतमों कर लिया यह भी लेख रुख और यह जो आपका चेक वाला ideal section है वह क्यूप सही से हम यहाँ पर कभी- какое करता है और कभी नहीं करें तो यहाँ पर आपने लिखाता है एडिविशन फीस 5000 से जाता होनी चाहिए बट वह यहां पे 5000 से ज़्यादा बेसिस पे ना लेके वह कम पे भी ले रहा है ठीक है तो ऐसा कोई जरूरी नहीं कि आप चेक वाला ऑप्शन जो है काम करता भी है और नहीं भी करता है ठीक है तो होप आपको यह के सब चीज़े समझ में आई होंगी और अब इसके बाद जो हमारा जो है foreign की वा एक लास कॉंस्टेंटению मृण यूज करना है कि कह करना है तो foreign आप यूज करें उसके लिए है जो foreign rig का यूज है वह उसमें बनाते हैं तो उसमें foreign की का यूज होता है कैसे करते हैं वह देख रूल के नाम से हमने बना ली और इसमें मैंने दिया आपका एड्मीशन नंबर एड्मीशन नंबर मैंने दिया आपका इंट में और आपका इंट में दिया तीन डिजिट का ठीक है उसके बाद कॉमा रगा के यहां पे मैंने जो कॉलम वहां पहले में दे चुका हूं उनसे ड है इंग्लिश चाहिए है इंग्लिश इंट में चाहिए यह भी आपके तीन डिजिट के और मैंने वस इतना ही यूज किया अब इसके बाद यहां पर मैंने प्राइमरी की को यूज को सुर्ण की को यूज करना है तो फॉर एफ ओ आर ईई जी एन फॉरिंड की ठीक है और फॉ का जी हो हुई आरे वयर में एड्मmist्टए नंबर रेफिरेंज. CFK कर रहा हूंसे और रिफ्रेंज में आपका यहां पर पहले वाले टेवल यॉन और उसमें आपके इसके डेका ताइब को देने पढ़ते हैं reference में किसे करां पहली वाली टेवल का निसीया था आपका college वाली टेवल से ऐसे पॉलेज वाली टेवल में आपका जो रॉल नंबर से तेकर एं देन आफ्टर एक और ब्रेकेट क्लोस करना है सेमिपॉन यूज करना है ये देखें इसने आपका references कर लिया है foreign key को join कर लिया है roll number को admission number से अब आप कैसे कह सकते हैं कि वह ये foreign key use में है तो इसके लिए भी मैं आपको clarify कर दीता हूँ कि किस तरह से पता चलेगा आप देखिए मैंने जो यहाँ पर लिये हैं पहले मैं उन्स policymakers को टिखा जेता हूं कि किस सउसे क्या-क्या कॉलब बने हुए तो मैंने यहाँ पे कॉलम जो बनाई यह के कॉलम में है रूल के गें बुरggakख में अगर में यूस необход कर रहा हूं देखें यह डेटा डाइप है इसमें यहां पे लिखा हुआ है एम यू ऐल की में तो यह आपका मीन्स होता है यहां पे फॉर्ण की का यूज यह शो करा रहा है अब और भी आपको क्लिए करना है तो आप ऐसे क्लिए कर सकते हैं अब यहां पर अगर मैं रॉल नं यह टू और शिक्स और हैं इनके अलावा अगर मैं कोई और नंबर यहां इंपुट करता हूं यहां पर मेरे पास तीन कॉलम है एडिवीशन नंबर हिंदी और इंग्लिश में तुम्हें इंसर्ट करके दिखाता हूं देखिए इसके अलावा और रोल नंबर नहीं लेगा क्योंकि उसने कहां भी पहले वाली टेवल में जो रॉल नंबर हैं वहीं आप डाल सकते हैं तो इंसर्ट इंटू रूल वैल्यूस और वैल्यूस के बाद यहां पर ब्रेकेट लगागे सबसे पहले मैंने रॉल नंबर लिया यहां पर अभी जो मैं रॉल नंबर ले चुका हूं मैं 29 नहीं लिए 29 लिए राउं 29 कॉमा आपके मार्क से लिए 56 एक में और आपके 78 एक म है क्योंकि मेरे पास दोई सब्चिक्ट हैं बेकेट क्लोज किया दैन सेमिकॉलर एक यह देखिए एर्र देरा एर्र में लिखा हुआ है कैंनोट एड और अपडेट एचाइल्ड रो फॉरिंड की लगी हुई है अमित रूल में कॉंस्टेंट रूल लगा हुआ है एडिवीशन नंबर रेफरेंस हो चुका है रॉल लंबर से अब यह चीज़ क्लियर हो गई कि आपकी फॉरिंड की लगी है अब यह रेक्टिफाई कैसे होगी अगर मैं यहां 29 की जगे पे जो इनका रॉल लंबर है 21 भी अगर मैं लूंगा तो वह इसको ले लेगा देखि यह पहले वाली टेवल में तो यह भी आपका यहां इंपुट कर लेगा देखिए अगर मैं फिर वही आपको दुबारा से एक बार फिर चेक करवा देता हूं कि यहां पे अगर मैं रॉल नंबर यहां पे 20 मैंने नहीं लिया है अगर मैं 20 रॉल नंबर यहां लेता हूं तो वो फिर से वही error देगा कि वहाँ foreign key लगी हुई है जो उपर वाली value लगी हुई है सेम वही दे सकता हूँ अब मैं दोनों value में check करा देता हूँ तो select star from आपकी पहली वाली table थी college उसको देख लीजे और फिर दूसरी वाली table में मैंने आपे जो name दिया था वो है आपका rule अब देखें यहां पर 21 और 2 दोनों रोल नंबर पहली वाली table से relate कर रहे हैं तब भी वहाँ पर यूज कर रहा है अगर पहली वाली table से लेटर नहीं करेंगे तो वह दूसरी डिवाली table में उसको यूज नहीं करेंगा ठीक है तो आई होप आपको यह सब चीजे समझ में आ रहे हूं और अब हम इसमें जो है चैनल सब्सक्राइब करिए अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो इसको लाइक करिए ताकि आंगे भी आपको अपडेट मिलते रहें और मुझे भी थोड़ा अच्छा लगया कि यहां पे आप यूज कर पा रहें अच्छे से समझ रहें तो नेक्स वीडियो में मिलते हैं आपके ग्चेस सेलिगू data बंड़ करते हैं रहें नेक्स वीडियों chilled आपक चाई रहें अधने। झाल झाल